ओम शान्ति, 30 मार्च 2020, बाबा के महावाक्या, मेठे बच्चे, तुम्हारा चहरा सदा खुश नुम्हा चाहिए. हमें भगवान पढ़ाते हैं, यह खुशी चहरे से जहलकनी चाहिए. प्रश्न, अभी तुम बच्चों का मुख्य पुरुशार्थ क्या है? उत्तर, तुम सजाओं से छूटने का ही पुरुशार्थ करते रहते हो, उसके लिए मुख्य है याद की यात्रा, जिससे ही विकर्म विनाश होते हैं. तुम प्यार से याद करो, तु बहुत कमाई जमा होती जाएगी. सवेरे सवेरे उठकर, याद में बैठने से पुरानी दुनिया भूलती जाएगी. ज्यान की बातें बुद्धी में आती रहेंगी. तुम बच्चों को मुख से कोई कीचड़ पट्टी की बातें नहीं बोलनी हैं. गीत तुम ही पाके हमने जहां पालिया. ओम शान्ती. गीत जब सुनते हैं, तो उस समय कोई को उसका अर्थ समझ में आता है और वह खुशी भी चड़ती है. भगवान हमको पढ़ाते हैं. भगवान हमको विश्व की बादशा ही देते हैं. परन्तु इतनी खुशी कोई विरले को यहां रहती है. स्थाई वह याद ठैरती नहीं है. हम बाप के बने हैं. बाप हमको पढ़ाते हैं. बहुत हैं जिनको यह नशा चड़ता नहीं है. उन सत्संगों आदी में कथाई सुनते हैं. उनको भी खुशी होती है. यहां तो बाप कितनी अच्छी बाती सुनाती हैं. बाप पढ़ाते हैं और फिर विश्व का मालिक बनाती हैं. तो स्टूडेंट को कितनी खुशी होनी चाहिए? उस जिस्मानी पढ़ाई पढ़ने वालों को जितनी खुशी रहती है, यहां वालों को उतनी खुशी नहीं रहती. बुद्धी में बैठता ही नहीं. बाप ने समझाया है, ऐसे ऐसे गीत चार पांच बार सुनो. बाप को भूलने से फिर पुरानी दुनिया और पुराने संबंध भी याद आ जाते हैं. ऐसे समय गीत सुनने से भी बाप की याद आ जाएगी. बाप कहने से वर्सा भी याद आ जाता है. पढ़ाई से वर्सा मिलता है. तुम शिव बाबा से पढ़ते हो सारे विश्व का मालिक बनने. तो बाकी और क्या चाहिए? ऐसे स्टूडेंट को अंदर में कितनी खुशी होनी चाहिए. रात दिन नेंद भी फिट जाए. खास नेंद फिटा करके भी ऐसे बाप और टीचर को याद करते रहना चाहिए. जैसे मस्ताने. ओहो हमको बाब से विश्व की बाद्शाही मिलती है. परन्तु माया याद करने नहीं देती है. मित्र संबंधियों आदी की याद आती रहती है. उनका ही चिंतन रहता है. पुराना सडा हुआ किचडा बहतों को याद आता है. बाब जो बतलाते हैं तुम विश्व के मालिक बनते हो. वह नशा नहीं चड़ता. स्कूल में पढ़ने वालों का चहरा खुश नुमा रहता है. यहां भगवान पढ़ाते हैं वह खुशी कोई विरले को रहती है. नहीं तो खुशी का पारा अथा चड़ा रहना चाहिए. बेहद का बाप हमको पढ़ाते हैं यह भूल जाते हैं यह याद रहे तो भी खुशी रहे. परन्तु पास्ट का करम भोग ही ऐसा है तो बाप को याद करते ही नहीं मुह फिर भी किचडे तरफ चला जाता है. बाबा सब के लिए तो नहीं कहते हैं नंबर वार हैं. महान सौभाग्य शाली वह जो बाप की याद में रही. भगवान बाबा हमको पढ़ाते हैं. जैसे उस पढ़ाई में रहता है, फलाना टीचर हमको बैरिस्टर बनाते हैं. वैसे यहाँ हमको भगवान पढ़ाते हैं. भगवान भगवती बनाने के लिए तो कितना नशा रहना चाहिए? सुनने समय कोई कोई को नशा चड़ता है. बाकी तो कुछ भी नहीं समझते हैं. बस गुरू किया, समझेंगे यह हमको साथ ले जाएंगे. भगवान से मिलाएंगे. यह तो खुद भगवान हैं. अपने से मिलाते हैं, साथ ले जाएंगे. मनुष्य गुरू करते ही इसलिए हैं कि भगवान के पास ले जाएंगे. वा शान्ती धाम ले जाएंगे. यह बाप सम्मुख कितना समझाते हैं. तोम स्टूडेंट हो. पढ़ाने वाले टीचर को तो याद करो. बिलकुल ही याद नहीं करते. बात मत पुछो. अच्छे अच्छे बच्चे भी याद नहीं करते. शिव बाबा हमको पढ़ाते हैं. वह ज्यान का सागर है. हमको वर्सा देते हैं. यह याद रहे. तो भी खुशी का पारा चड़ा रही. बाब सम्मुख बताते हैं. फिर भी वह नशा नहीं चड़ता. बुद्धी और-और तरफ चली जाती है. बाब कहते हैं. मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे. मैं गैरंटी करता हूँ एक बाब के सिवाए और कोई को याद ना करो. विनाश होने वाली चीज को याद क्या करना है? यहां तो कोई मरता है, तो दो-चार वर्ष भी उनको याद करते रहते. उनका गायन करते रहते. अब बाब सम्मुख कहते हैं बच्चों को कि मुझे याद करो. जो जितना प्यार से याद करते हैं, उतना पाप कटते जाते हैं. बहुत कमाई होती है. सवेरे उठकर बाब को याद करो. भक्ती भी मनुष्य सवेरे उठकर करते हैं. तुम तो हो ज्ञान वाले. तुम्हें पुरानी दुनिया की कीचड़ पट्टी में नहीं फसना हैं. परन्तु कई बच्चे ऐसे फस पढ़ते हैं, जो बात मत पूछो. कीचड़ पट्टी से निकलते ही नहीं. सारा दिन किचड़ा ही बोलते रहते. ज्ञान की बाते बुद्धी में आती ही नहीं. कई तो ऐसे बच्चे भी हैं, जो सारा दिन सर्विस पर भागते रहते हैं. बाप की जो सर्विस करते हैं, याद भी वह आएंगे. इस समय सबसे जास्ती सर्विस पर तत पर मनोहर देखने में आती है. आज करणाल गई, आज कहां गई, सर्विस पर भागती रहती है. जो आपस में लड़ते रहते, वो सर्विस क्या करते होंगे? बाप को प्यारे कौन लगेंगे? जो अच्छी सर्विस करते हैं, दिन रात सर्विस की ही चिन्ता रहती है, बाप की दिल पर भी वही चड़ती है. घड़ी-घड़ी, ऐसे गीत तुम सुनते रहो, तो भी याद रहे, कुछ नशा चड़े. बाबा ने कहा है, कोई समय किसको उदासी आ जाती है, तो रिकॉर्ड बजाने से खुशी आ जाईगी. ओहो, हम विश्व के मालिक बनते हैं, बाप तो सिर्फ कहते हैं, मुझे याद करो. कितनी सहज पढ़ाई है, बाबा ने अच्छे अच्छे दस बारा रेकॉर्ड छाट कर निकाले थे, कि हर एक के पास रहने चाहिए. परन्तु फिर भी भूल जाते हैं, कई तो चलते चलते पढ़ाई ही छोड़ देते हैं, माया वार कर लेती हैं, बाप तमो प्रधान बुद्धी को सतो प्रधान बनाने की कितनी सहज युक्ती बताते हैं. अभी तुमको रॉंग राइट सोचने की बुद्धी मिली हैं. बुलाते भी बाप को हैं, हे पतित पावन आओ. अब बाप आई हैं, तो पावन बनना चाहिए ना. तुम्हारे सिर पर जनम जनमांतर का बोजह है, उसके लिए जितना याद करेंगे, पवित्र बनेंगे, खुशी भी रहेगी. भल सर्विस्तो करते रहते हैं, परन्तु अपना भी हिसाब रखना हैं. हम बाप को कितना समय याद करते हैं. याद का चार्ट कोई रख नहीं सकते. पॉइंट तो भल लिखते हैं, परन्तु याद को भूल जाते हैं. बाप कहते हैं, तुम याद में रहे भाषन करेंगे, तो बल बुहत मिलीगा. नहीं तो बाप कहते हैं, मैं ही जाकर बहतों को मदद करता हूं. कोई में प्रवेश कर मैं ही जाकर सर्विस करता हूं. सर्विस तो करनी है ना? देखता हूँ किसका भाग्य खुलने का है, समझाने वाले में इतना अकल नहीं है, तो मैं प्रवेश कर सर्विस कर लेता हूँ. फिर कोई-कोई लिखते हैं, बाबा ने ही यह सर्विस की, हमारे में तो इतनी ताकत नहीं, बाबा ने मुरली चलाई, कोई को फिर अपना इंकार आजाता है, हमने ऐसा अच्छा समझाया. बाब कहते हैं, मैं कल्यान करने के लिए प्रवेश करता हूँ, फिर वह ब्रामनी से भी तीखे हो जाते हैं. कोई बुद्धु को भेज दूं, तो वह समझते हैं, इससे तो हम अच्छा समझा सकते हैं, गुण भी नहीं हैं, इससे तो हमारी अवस्था अच्छी है. कोई-कोई हैड बनकर रहते हैं, तो बड़ा नशा चड़ जाता है, बहुत भबके से रहते हैं, बड़े आदमी से भी तू-तू कर बात करते हैं, बस उनको देवी देवता कहते हैं, तो उसमें ही खुश हो जाते हैं. ऐसे भी बहुत हैं, टीचर से भी स्टूडेंट हो श्यार हो जाते हैं, इम्तहान पास किया हुआ तो एक बाबा ही है, वह है ज्ञान सागर, उन द्वारा तुम पढ़कर फिर पढ़ाते हो, कोई तो अच्छी रीती धारना कर लेते हैं, कोई भूल जाते हैं, बड़े ते बड़ी मुख्य बात है याद की यात्रा, हमारे विकर्म विनाश कैसे हो, कई बच्चे तो ऐसी चलन चलते हैं, जो बस यह बाबा जाने और वह बाबा जाने, अभी तुम बच्चों को सजाओं से छूटने का ही मुख्य पुर्शार्थ करना हैं, उसके लिए मुख्य है याद की यात्रा, जिससे ही विकर्म विनाश होते हैं, भल कोई पैसे में मदद करते हैं, समझते हैं, हम साहुकार बनेंगे, परन्तु पुर्शार्थ तो सजाओं से बच्चने का करना हैं, नहीं तो बाप के आगे सजा खानी पड़ेगी, जज का बच्चा कोई ऐसा काम करें, तो जज को भी लज्जा आएगी न, बाप भी कहिंगे, हम जिनकी पालना करता हूं, उनको फिर सजा खिलाओंगा, उस समय कांध नीचे कर हाय हाय करते रहेंगे, बाप ने इतना समझाया, पढ़ाया, हमने ध्यान नहीं दिया, बाप के साथ धरम राज भी तो है न, वह तो जनम पत्री को जानते हैं, अभी तो तुम प्रैक्टिकल में देखते हो, दस वर्ष पवित्रता में चला, अचानक ही माया ने ऐसा घूंसा लगाया, की कमाई चट कर दी, पतित बन पड़ा, ऐसे बहुत मिसाल होते रहते हैं, बहुत गिरते हैं, माया के तूफानों में सारा दिन हैरान रहते हैं, फिर बाप को ही भूल जाते हैं, बाप से हमको बेहद की बाच्शा ही मिलती है, वह खुशी नहीं रहती, काम के पीछे फिर मोहो भी है, इसमें नश्टो मोहा बनना पड़े, पतितों से क्या दिल लगानी हैं, हाँ, यही ख्याल रखना हैं, इनको भी हम बाप का परीचैदे उठावी, इनको किस रीती शिवाल्य का लायक बनाएं, अंदर में यह युक्ती रचों, मोहो की बात नहीं, कितना भी प्यारा संबंधी हो, उनको भी समझाते रहों, किसी में भी हड़ी प्यार की रग ना जाएं, नहीं तो सुधरेंगे नहीं, रहम दिल बनना चाहिए, अपने पर भी रहम करना है, और औरों पर भी रहम करना है, बाप को भी तरस पड़ता है, देखना हैं, हम कितनों को आप समान बनाते हैं, बाबा को सबूत देना पड़े, हमने कितनों को परीचे दिया, वह भी फिर लिखते, बाबा, हमको इन द्वारा परीचे बहुत अच्छा मिला, बाबा के पास सबूत आए, तब बाबा समझे, हाँ, यह सर्विस करते हैं, बाबा को लिखे, बाबा यह ब्रामनी तो बड़ी होश्यार है, बहुत अच्छी सर्विस करती है, हमको अच्छा पढ़ाती है, योग में फिर बच्चे फेल होती हैं, याद करने का अकल नहीं है, बाब समझाते हैं, भोजन खाते हो, तो भी शिव बाबा को याद करके खाओ, कहां घूमने फिरने जाते हो, शिव बाबा को याद करो, जर्मुई झजगमुई ना करो, भल कोई बात का ख्यालात भी आता है, फिर बाप को याद करो, तो गोया काम काज का ख्याल भी किया, फिर बाबा की याद में लग गया बाप कहते हैं कर्म तो भल करो, नेंद भी करो, साथ साथ यह भी करो कम से कम आठ घंटे तक आना चाहिए यह होगा पिछाडी तक, धीरे धीरे अपना चाट बढ़ाते रहो कोई कोई लिखते हैं, दो घंटा याद में रहा, फिर चलते चलते चाट ढीला हो जाता है वह भी माया गुम कर देती है, माया बड़ी जबरदस्त है जो इस सर्विस में सारा दिन बिजी रहेंगे, वही याद भी कर सकेंगे घड़ी-घड़ी बाप का परिचय देते रहेंगे, बाबा याद के लिए बहुत जोर देते रहते हैं खुद भी फील करते हैं, हम याद में रह नहीं सकते हैं, याद में ही माया विग्न डालती है पढ़ाई तो बहुत सहज है, बाप से हम पढ़ते भी हैं, जितना धन लेंगे, उतना साहुकार बनेंगे बाप तो सभी को पढ़ाते हैं न, वाणी सब के पास जाती है, सिर्फ तुम नहीं, सब पढ़ रही है वाणी नहीं जाती, तो चिलाते हैं, कई तो फिर ऐसे भी हैं, जो सुनेंगे ही नहीं, ऐसे ही चलते रहते मुरली सुनने का शौक होना चाहिए गीत कितना फर्स क्लास है, बाबा हम अपना वर्सा लेने आई है कहते भी है न, बाबा, जैसी हूँ, तैसी हूँ, कानी हूँ, कैसी भी हूँ, आपकी हूँ वह तो ठीक है, परन्तु, छीची से तो अच्छा बनना चाहिए न सारा मदार है योग और पढ़ाई पर बाब का बनने के बाद, यह विचार हर बच्चे को आना चाहिए कि हम बाब का बनने हैं, तो स्वर्ग में चलिंगे ही परन्तु, हमें स्वर्ग में क्या बनना है, वह भी सोचना है अच्छी रीती पढ़ो, दैवी गुण धारन करो बंदर के बंदर ही होंगे, तो क्या पद पाएंगे वहां भी तो प्रजा, नौकर, चाकर सब चाहिए न पढ़े हुए के आगे अनपढ़े भरीड होएंगे जितना पुर्शार्ट करेंगे, उतना अच्छा सुख पाएंगे अच्छा धनवान बनेंगे, तो इज़्जत बहुत होगी पढ़ने वाले की इज़्जत अच्छी होती है बाप तो राय देते रहते हैं, बाप की याद में शान्ती में रहो परन्तु बाबा जानते हैं, सम्मुख रहने वालों से भी दूर रहने वाले बहुत याद में रहते हैं और अच्छा पद पा लेते हैं भक्ती मार्ग में भी ऐसा होता है कोई भक्त अच्छे फर्स क्लास होते हैं, जो गुरु से भी जास्ती याद में रहते हैं जो बहुत अच्छी भक्ती करते होंगे वही आदाती है। सभी भक्त है ना। सन्यासी आदी नहीं आएंगे, सभी भक्त भक्ती करते करते आ जाएंगे। बाप कितना क्लियर कर समझाती है। तुम ज्ञान उठा रही हो, सिद होता है तुमने बहुत भक्ती की है। जास्ती भक्ती करने वाले जास्ती पढ़ेंगे, कम भक्ती करने वाले कम पढ़ेंगे। मुख्य मेहनत है याद की। याद से ही विकर्म विनाश होंगे और बहुत मीठा भी बनना है। अच्छा, मीठे मीठे, सिकी लधे, सर्विसेबल, वफादार। फर्मान बरदार बच्चों को, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की, रूहानी बच्चों को नमस्ते। धार्ना के लिए मुख्य सार। पहला, कितना भी कोई प्यारा संबंधी हो, उसमें मोहो की रग नहीं जानी चाहिए, नश्टो मोहा बनना है, युक्ती से समझाना है, अपने उपर और दूसरों पर रहम करना है। दूसरा, बाप और टीचर को बहुत प्यार से याद करना है। नशा रहे, भगवान हमको पढ़ाते हैं, विश्व की बादशाही देते हैं। घूमते फिरते याद में रहना है, जर्मुई जग्मुई नहीं करना है। वर्दान, सर्व आत्माओं को यथार्थ अविनाशी साहारा देने वाले आधार उधार मोरत भव। वर्दमान समय विश्व के चारों ओर कोई ना कोई हलचल है। कहा मन के अनेक टेंशन की हलचल है। कहा प्रकृती के तमो प्रधान वायू मंडल के कारण हलचल है। अल्पकाल के साधन सर्व को चिंता की चिता पर लिये जा रही है। इसलिए अल्पकाल के आधार से, प्राप्तियों से, विधियों से ठक कर वास्तविक सहारा ढूंड रही है। तो आप आधार उद्धार मूरत आत्माएं उन्हें स्रेष्ट अविनाशी प्राप्तियों की यथार्त वास्तविक अविनाशी सहारे की अनुभूती कराओ। स्लोगन समय अमूल्य खजाना है इसलिए इसे नष्ट करने के बजाए फॉरन निरने कर सफल करो। ओम शांती।